इस वेडियो में मैं आपको बताऊँगा आप किस तरह Windows 10 Laptop में Command Prompt के जरिए Color Management किस तरह Open कर सकते हैं चलिए देखते हैं सबसे पहले आपको Type Here To Search में Enter करना है CMD यानि Command Prompt CMD टाइप करने के बाद आपको दिखाई देगा Command Prompt आपको इसे Open करना है और फिर आपको इहाँ पर Type करना है C-O-L-O-R-C-P-L Color C-P-L ये आपको इहाँ पर Type करना है और Enter कर लेना है तो आप देख सकते हैं Color Management Open हो गया है इस तरह आप Command Prompt के जरीए Color Management Open कर सकते हैं